हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? Well, I am Piyush Gupta, I am a chartered accountant. So जैसा कि आपको मतलब अब आइडिया लग ही गया, आपने कोर्स वगैरह परचेज करे हैं, हम GST के बारे में पूरा पढ़ने वाले हैं। ये जो कोर्स है इसमें मैं आपको फंडामेंटल्स ऑफ GST मतलब GST के बारे में सारा बताऊंगा। उसके अलावा हम इसमें रिटर्न फाइलिंग का भी बेसिक्स उसमें सारी चीज़ें कवर करेंगे। प्लस लास्ट में आपको जब ये कोर्स आप कंप्लीट करेंगे तो आपको एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा, मेरी तरफ से सर्टिफिकेट मिलेगा, ठीक है। उससे आपको बेनिफिट क्या है कि आपको एक सर्टिफिकेट जब एक मतलब CA से आपने सीखा है तो वहाँ पे एक ट्रस्टवर्दीनेस होती है, एक ब्रांड वैल्यू मिलती है आपको कि हाँ you have a knowledge. But वो आपको नॉलेज पहले लेनी ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि बस आपने कोर्स परचेज करा और आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा, नहीं, क्वालिटी मेंटेन हमें रखनी है। ओके, अब सबसे पहले जब हम GST पढ़ रहे हैं तो हमारे सामने ये क्वेश्चन आता है, वाई GST, मतलब GST को हम पढ़ें क्यों, ये वाला GST का Certification Course क्यों करें, क्या ज़रूरत है। देखो आज के टाइम में अगर मैं करंट सिनेरियो में बात करता हूँ, करंट सिनेरियो में मार्केट में जब हम जॉब अप्लाई करने जाते हैं तो मेजरली हमें दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। जब मैं कॉमर्स फील्ड की बात कर रहा हूँ, ठीक है, अकाउंटेंसी, Taxation, इस फील्ड में अगर मैं जा रहा हूँ, मेजरली मुझे जो दो चीज़ों की ज़रूरत होती है वो होती है एक अकाउंटिंग नॉलेज और दूसरा Taxation नॉलेज। अकाउंटिंग नॉलेज के लिए जब मैं बात करता हूँ तो वहाँ पे टैली या एसएपी सॉफ्टवेयर, इस तरह से हमारे ईआरपी सॉफ्टवेयर, बहुत सारे सॉफ्टवेयर अलग-अलग हो जाते हैं, तो उनकी नॉलेज रिक्वायर्ड हो जाती है। अब मैं बात करता हूँ GST की। पहले क्या था, पहले बहुत सारे Taxation थे, तो वहाँ पे ना एक एक सब मतलब एक एक टैक्स में हमारा स्पेशलाइजेशन मैटर करता था। अभी बहुत अच्छा हो गया है आप सबके लिए, हम सबके लिए कि GST सिंगल टैक्स हो गया। इनडायरेक्ट टैक्स में मेजरली अगर मैं बात करता हूँ तो मैक्सिमम जो और भी टैक्सेस हैं इनडायरेक्ट में, हम देखेंगे क्या मतलब होता है इन चीज़ों का। सो मेजरली अभी हमारे पास GST हो गया। उस GST को कवर करना हमारे लिए ईजी हो गया कि हमें सिर्फ एक टैक्स पढ़ना है। सो, जब आप कहीं पे जॉब करने जा रहे हैं, इवन एज एन अकाउंटेंट आप जॉब करने जा रहे हैं, ठीक है, अकाउंटिंग की आपको नॉलेज है तो आपने टैली सीख के या जो भी सॉफ्टवेयर हैं वो सीख के आपने अकाउंटिंग वहाँ पे कर ली। बट उसके अलावा आपको टैक्स में जो सबसे ज़्यादा हैंडल करना है वो है GST. जब तक आपको उसकी नॉलेज नहीं है आप सही से इनवॉइस रेज नहीं कर पाएंगे। इनवॉइस मतलब अभी जब आप सेल करते हैं तो वहाँ पे इनवॉइस नहीं कर पाएंगे। आपको GST की नॉलेज नहीं है प्रॉपर तो उसकी अकाउंटिंग नहीं कर पाएंगे, रिटर्न फाइल नहीं कर पाएंगे, हर महीने रिटर्न फाइल करनी होती है बिजनेस को। सो, अगर आप एक बिल्कुल क्लरिकल वर्क चाहते हैं फिर तो ओके है, अकाउंटिंग में सिर्फ आपने जूनियर पोस्ट पे आप हो गए, ओके, वहाँ पे आपने टैली पे ऑपरेट कर लिया, डन है। बट अगर आप एक अच्छी जॉब चाहते हैं, एक अच्छा प्रोस्पेक्टस चाहते हैं, so for that you must have a knowledge of a GST. इसके अलावा if I talk other than job, अगर मैं जॉब के अलावा बात करता हूँ, so then also you can do your own work, your own business, your own practice in indirect taxation in GST.
आप GST में अपना खुद का वर्क भी कर सकते हैं। अगर मैं बात करता हूँ ना even as a CA, so जो हमारा एक मेजर पार्ट होता है वो रिवेन्यू या मेन हमारा जो बिजनेस में वर्क है हमारी प्रैक्टिस में, वो एक GST से आता है। सो, वो ही सब आप इसके बाद काफ़ी लेवल तक कर सकेंगे। I am not saying कि हंड्रेड परसेंट, बट एक मेजर लेवल तक आप अगर GST समझते हैं तो अपना वर्क समझ कर सकते हैं। और पूरे कोर्स में मैं आपको बताऊंगा कैसे कैसे चीज़ों को हो सकता है। इस कोर्स को करने के बाद अगर थोड़ा सा आप टाइम डिवोट करते हैं ना, पार्ट टाइम में भी अगर आप वर्क करते हैं, सो मंथली आप twenty thirty thousand rupees easily earn कर सकते हैं इनिशियली, मतलब दो तीन महीने बाद आप इतना अर्न करना स्टार्ट कर सकते हैं। तो कैसे वो सब करना है, कि अर्निंग करनी है, कैसे स्ट्रेटेजीज बनानी है, वो सब मैं आपको पूरे कोर्स में भी बताऊंगा। क्लाइंट को कैसे हैंडल करना होता है वो सब चीज़ें भी हम बताएंगे, क्लाइंट कहाँ से आएंगे, कैसा रहेगा। सो अर्निंग का रिसोर्स इसमें ये मैंने twenty thirty thousand rupees on an average बताया। लिमिट कुछ नहीं है, एक CA एक एडवोकेट जितना अर्न कर रहे हैं वो GST में से एक मेजर पार्ट अर्न कर रहे हैं, जैसा मैंने आपको बताया। सो, उनकी रिवेन्यू का आइडिया आपको नॉर्मली रहता है, ठीक है। सो GST का जो कोर्स अगर मैं बात करता हूँ तो बहुत अच्छा कोर्स है। आज के टाइम पे अगर GST की आपको नॉलेज नहीं है, सो it's like कि आपको मतलब कॉमर्स फील्ड की नॉलेज नहीं है। सो, आपको GST के बारे में पता होना बहुत बहुत ज़रूरी है। ओके है ये वाली बात। सो, मतलब अगर मैं किसी कॉमर्स स्टूडेंट से कह रहा हूँ कि आपको अकाउंट्स नहीं आता, तो it's similarly like थोड़ा सा एक माइनर प्रॉब्लम ये रहती है कि हमारे करिकुलम में चाहे कोई सा भी करिकुलम हो, वहाँ पे GST की कवरेज बहुत लिमिटेड है। इलेवन ट्वेल्थ में ज़्यादा कवरेज नहीं आती है, उसके बाद हम ग्रेजुएशन करते हैं तो वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा कवरेज नहीं आती है। सो बट इस कोर्स के थ्रू आप वो कवरेज ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि कौन ये कोर्स कर सकता है। देखो, इसको करने के लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि ट्वेल्थ अगर आप कर रहे हैं या कर चुके हैं, सो आपके लिए ये सुटेबल है। इस मतलब ट्वेल्थ करने परसुइंग जो स्टूडेंट है वो या उससे सीनियर कोई भी, आप मतलब जॉब अभी लुकआउट कर रहे हैं, जॉब के लिए ढूंढ रहे हैं, आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं, या आप ऑलरेडी एक अकाउंटेंट हैं जो आप थोड़ा सा सीखना चाहते हैं GST के बारे में, कुछ नॉलेज चाहते हैं, तो वो सब चीज़ें आपको यहाँ पे कवर हो जाएंगी। जो भी हम पढ़ेंगे, जो इंपॉर्टेंट पार्ट है उसको पढ़ेंगे, शॉर्ट टर्म में मैक्सिमम नॉलेज लेंगे। ऐसा नहीं कि आपको बर्डन लगेगा या बहुत ज़्यादा हेक्टिक होगा, नहीं, बहुत रिलैक्स तरीके से पढ़ेंगे और बहुत ईजी मेथड में पढ़ेंगे, ठीक है। इसके अलावा इसमें ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ आप कॉमर्स फील्ड के हो, आप साइंस साइड के, आर्ट साइंस, किसी भी साइड से हो, तो इसके लिए कोई ऐसी रिक्वायरमेंट नहीं है कि हाँ भाई आपको कॉमर्स फील्ड का ही होना ज़रूरी है। किसी भी फील्ड का पर्सन समझ सकता है, हम इस तरह से पढ़ेंगे। मेरे पास बहुत सारे स्टूडेंट्स ने पढ़ा है जो कॉमर्स फील्ड की नहीं थी, सो उन्होंने भी बहुत अच्छा परफॉर्म करा है, सो ओके है, ठीक है। सो इसी के साथ हम क्या करते हैं, अपना GST की स्टडी करना स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले अगर मैं बात करता हूँ फुल फॉर्म ऑफ GST, मतलब GST है क्या वो सब ठीक है, उससे पहले हम फुल फॉर्म तो समझ लेते हैं पढ़ने क्या वाले हैं। सबसे पहले मैं जब बात करता हूँ GST की तो फुल फॉर्म आती है गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स। देखो यहाँ पे क्या लिखा है, goods and services tax, okay, just हाँ, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स। सबसे पहले मैं आपको ये जो चीज़ कहूँगा, देखो यहाँ पे ना दोनों ही केस में गुड्स है सर्विसेज है, मतलब ये गुड्स पे लगता है, जितना भी सामान आप बेचते खरीदते हैं उसके ऊपर GST लगता है। सर्विसेज, जितनी भी सर्विसेज होती हैं, जैसे डॉक्टर की सर्विस हो गई, टीचिंग सर्विस हो गई, एडवोकेट की होगी, CA की होगी, सर्विस जहाँ पे आ जाती है, आर्किटेक्चर की जो मतलब आप लेते हैं सर्विसेज, तो वो भी इसमें कवर हो जाती है। सो गुड्स एंड सर्विसेज दोनों चीज़ों पे क्या लग जाता है, टैक्स लगता है। पता है मेजर मतलब आज इतने सालों बाद भी बहुत सारे लोग गलती क्या करते हैं, गुड्स एंड सर्विस टैक्स लिखते हैं। नहीं, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स है, किसी सर्विस पे नहीं लग रहा है, बहुत सारी जितनी भी सर्विसेज है सब पे हमारा GST एक तरह से लग रहा है, ठीक है। सो यहाँ पे गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स है, इस चीज़ का बहुत ध्यान रखना, वरना पता क्या होता है, बहुत अच्छे अच्छे ऑथर्स भी कवर पेज तक में अपनी मिस्टेक्स कर देते हैं। सो, जो टाइटल है, जो नेम है, एटलीस्ट वो तो आपका परफेक्ट होना चाहिए ना, इंटरनल मैटर तो बाद में बात आती है। सो, वो चीज, it is a tax which has been introduced newly in India. India में अभी आया, कब से आया, 2017 में आया था ये, ठीक है। सो तब से ये हमारे India में आया। चलो फुल फॉर्म देख ली हमने, ये सब हमने देखा कि इसका गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स है जो कि कॉमन टैक्स है गुड्स और सर्विसेज के लिए, दोनों चीज़ों के लिए मेरा एक कॉमन टैक्स है। अभी बात इसको बेस समझते हैं, क्यों आया, कब आया, कैसे आया, थोड़ा सा इसको एक इंट्रो लेते हैं। एक्चुअल में क्या था, GST से पहले ना जब आप सेल परचेज करते थे, <coughs> सॉरी, जब आप सेल परचेज करते थे तो बहुत सारे टैक्स लगते थे अलग अलग, वैट, सीएसटी, एक्साइज ड्यूटी, बहुत सारे टैक्स थे। तो वहाँ पे प्रॉब्लम क्या होती थी ना, हर स्टेट का अपना टैक्स, उसके अपने रूल्स, अपनी रेगुलेशंस, वो और अलग अलग रेट्स, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड था। उसके रीज़न से क्या होता था कि आपको वर्क करना है ना, तो मतलब हर एक बिजनेस सोचो, जैसे रिलायंस हो गया, तो उसकी तो हर स्टेट में बिजनेस है अपना। अभी वहाँ पे उसको हर स्टेट के टैक्स की नॉलेज होनी चाहिए। तो पहले तो इतने सारे टैक्स, मेजरली अगर मैं बात करता हूँ सर्विस टैक्स, वैट, सीएसटी और एक हमारा एक्साइज, तो चार टैक्स तो ये नॉलेज। फिर चार टैक्स में भी अगर मैं बात करता हूँ तो हर स्टेट से रिलेटेड मुझे नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। मेजरली इसमें वैट की नॉलेज तो मुझे हर स्टेट से रिलेटेड होनी चाहिए। अभी देखेंगे इन टैक्सेस को भी मैं समझेंगे, परेशान मत होना।
सो वो सारी चीज़ें भी हमें वहाँ पे समझनी पड़ती थी कि ये सब चीज़ें कहाँ पे कैसे, मतलब बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता था। इसके कारण कई बार क्या होता था, बाहर की जो फॉरेन कंपनीज होती थी ना, India में नहीं इन्वेस्ट करती थी। India में भी छोटा बिजनेस है तो वो टेंशन में आ जाता था कि मैं एक्सपेंड करना चाहता हूँ बट मुझे इतनी नॉलेज नहीं है कि मैं कैसे एक्सपेंड करूँ। ये एक मेजर पार्ट था। प्लस उसके अलावा ना टैक्स में रिपीटेशन बहुत सारा था, टैक्स मेरा एक तरह से बढ़ रखा था। सो GST के आने के कारण मेजरली आइटम्स पे टैक्स रिड्यूस हुआ है। सो, बहुत सारी चीज़ों के कारण उन्होंने क्या करा है, अभी हम और भी रीजंस देखेंगे, बेनिफिट्स क्या क्या हमें हुए। तो हमारा GST का जो एक इंट्रोडक्शन था बहुत इंपॉर्टेंट था, इसलिए GST हमारे India में लेके आया गया है। ठीक है, अभी मतलब क्या हो गया, देखो आप GST पढ़ रहे हो, GST पढ़ रहे हो, अब मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ऑल ओवर India स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं। ऐसा तो नहीं है ना मैं सिर्फ एक स्टेट के स्टूडेंट को पढ़ा रहा हूँ, लाइक मैंने दिल्ली, महाराष्ट्र या फिर सिर्फ उत्तराखंड के, नहीं, आप पढ़ रहे हो पूरे India में, कहीं पे भी इसको अप्लाई कर सकते हो, सेम रूल्स अप्लाई होंगे। अभी वन नेशन वन टैक्स वाला कंसेप्ट है, तो पूरे देश में आपके सिर्फ एक ही कंसेप्ट अप्लाई होगा जो मैं अभी आपको पढ़ा रहा हूँ। डजेंट मैटर आप कौन सी लोकेशन के हो। उससे पहले सोचो कितना मुश्किल होता था अगर मुझे आपको वैट पढ़ाना है तो दिक्कत आती थी ना, तो मैं जनरल टर्म्स पढ़ा पाता था बट डिटेल वाली टर्म्स के लिए मेरे पास प्रॉब्लम आ जाती थी। अभी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गई हमारी। आप पढ़ो। एक चीज़ और, आपका कस्टमर बेस कितना बढ़ गया। अगर जैसे मैंने आपको कहा था ना वर्क करने के लिए, सो अभी ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपको अपनी सिटी की, जैसे मैं हरिद्वार से हूँ तो ये ज़रूरी नहीं है कि मैं हरिद्वार के क्लाइंट्स को ही हैंडल करूँ। मेरे कोई फ्रेंड है मेरा, वो दिल्ली रहता है तो ठीक है, मैं दिल्ली के फ्रेंड को भी हैंडल कर सकता हूँ, उसके वर्क को भी अपने हरिद्वार से हैंडल कर सकता हूँ। ऑनलाइन मैक्सिमम वर्क हो जाता है हमारा आज के टाइम पे। और उसके अलावा मुझे नॉलेज पता है कि भाई दिल्ली में ऐसे रूल्स लग रहे होंगे, वहाँ पे ऐसे रूल्स होंगे, क्यों देखा जाए तो पूरे India में एक ही तरीके के रूल्स हैं। ठीक, डन है। सो नेक्स्ट वीडियो में हम इसके आगे की पूरा डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। Okay, take care.